अरे सत्तासी हजार वर्ष तक कैलाश पर केवल मृगछाला पहन के बाबा भोलेनाथ जो समाधि लगाते हैं और ठाकुर जी मोहिनी रूप बना के चलावें तो वो भी मृगछाला खोल के दौड़ जाते हैं। कैसा आकर्षण है उनमें। narad जो नारायण नारायण कहते थकते नहीं है, मोहिनी रूप भगवान बना के आते हैं तो कहते हैं कि प्रभु अब बहुत हो गया, गृहस्थी का हमको आनंद लेना है। भगवान कहते हैं सब तेरे लिए ठीक नहीं है, बस जीवन भर आपका नौकरी बजाते रहूं, नहीं बिना पकड़ के नारायण नारायण करता रहूं तो बहुत बढ़िया लगता है। कमाल आदमी हो यार, तुमसे बढ़िया तो सेठ होता है, कम से कम जो काम करता है उसको नौकरी का कुछ पैसा रुपया देता है। इतने दिन से नौकरी तुम्हारा बजा रहे हैं, चारों तरफ प्रचार कर रहे हैं, एक शादी कर रहे हैं उसमें आग लग गई। विनाश काले। तर्क खराब नहीं होते बेटा, अगर तर्क करोगे तो सारी दुनिया तुम्हारी तरफ खड़ी रहेगी, मेरे साथ तो कुत्ता भी खड़ा नहीं रहेगा, मैं हार जाऊंगा। तर्क, narad के तर्क से सब सहमत हो गए। बात सही कहता है भाई, बचपन से बेचारा प्रचार कर रहा है, गरीब आज तक एक जगह घर नहीं बनाया, द्वार नहीं इसका, पैर में चक्का लगा हुआ है गरीब का, नारायण नारायण करते करते जिंदगी दे दिया। अरे अब मन हो ही गया एक सुंदर स्त्री से कुलीन, क्या इसमें बिगड़ गया? अभी दो हाथ से नारायण करता है, अब चार हाथ से बीणा बजाएगा। वो तो होने के बाद पता चलेगा कि चार हाथ से बजेगा कि दो दो हाथ भिड़ेंगे, वो बीना रख करके, वो उसको दो झापड़, वो उसको दो झापड़। अब बीना नहीं बज रहा, अब चटाचट बज रहा है। क्या दिक्कत है? दो हो जाएंगे, एक से भले दो, चार हाथ से गुरु सेवा करेंगे, चार आंखें लगेंगी, दो मुंह हो जाएगा, जीभ भी दो हो जाएगा। अभी तो बुराई करने के लिए किसी न किसी को ढूंढना पड़ता है, अब तो कमरे में ही गपागप होगा। दो जीभ हो गए, चार आंखें, दो आंख तो इतना परेशान करके रखी है, चार आंखें हो गई, अब सब बेकार हो गया। तो अगर तर्क की दृष्टि से देखो तो narad जी ने क्या गलत कह दिया?
जीवन भर भगवान की सेवा किए हैं, जीवन भर। दिन को दिन न समझा, रात को रात न समझा। जब सारे देवता हार जाते तो narad जी को ही राक्षसों के पास पहुंच के संदेश देना पड़ता। मतलब बाघ के मुंह में यही जाते थे, कोई जाता नहीं था डर के मारे। पर narad जी चारों तरफ काम करने के लिए प्रभु का, प्रभु की कितनी प्रीत होनी चाहिए थी। आज तक मैंने तुमसे कुछ नहीं मांगा, पर आज, आज मैं तुमसे एक चीज मांगता हूं, मुझे मोहिनी दे दो, मुझे मोहिनी दे दो। मैं संतुष्ट नहीं हूं आवाज से भाई, मुझे बहुत चिल्लाना पड़ता है। मुझे मोहिनी दे दो, मुझे मोहिनी दे दो, मुझे मोहिनी दे दो। और तब भगवान जैसा कि सदा होता आया है, छह महीने से लगातार सेवा करने के बाद भी कोई कहे कि एक दिन के लिए वहां से आ जाऊं क्या, गुरुजी कहते नहीं जाना है, बस यहीं रहिए, इनका पांव दबाते रहिए, तेल लगाइए इनको दिन भर, मर जा खप जा यहीं पर। ये कोई जिंदगी हो बतावा, कहो कुछ मिलल। और narad तो बचपन से सेवा कर रहे हैं, बिना कहीं रुके, अटल अविचल, प्रत्येक जगह। जीवन में सिर्फ एक इच्छा व्यक्त की कि प्रभु बड़ी कूलवती सीलवती स्त्री है, मेरा दिल आ गया है, आप आशीर्वाद दीजिए कि एक बहू ले आऊं। सोई खड़ा हो गए बीच रास्ता में। narad ये तो मामला ठीक नहीं है। हां ठीक नहीं है, अपने 16,108 हमारे एक कऊ में ठीक नहीं बाए, अन्याय के चरम सीमा हो गए हो, अब हमसे न सहल जाई। बड़ा भारी भगवान बनल हुआ गुरु और गुरा।
अच्छा, तर्क में कौन हरावे, बात सही है। अरे भगवान गुरुजी 16,108 लेके चल रहे हो, गरीब जीवन भर सेवा किया, एक तो आने दो। नहीं, खड़े हो गए। नारद ये ठीक नहीं है। अच्छा, आप करें तो लीला, हम करें तो कीला। आज यही तो कहते हैं लोग, यही तो बात हो रही है। धर्म के विरोधी बुद्धि जिनकी बिगड़ चुकी है, वो परमात्मा और गुरु के बातों का अपमान करने का साधन यहीं से तो चुनते। क्या मैंने गलत कह दिया था? क्या बुरा कह दिया था? क्या मांग लिया था? क्या पूरा आश्रम लिखवा लिया था क्या आपसे? धन ले लिया था, वो ले लेते तो ज्यादा अच्छा था। पर जो मांग रहे वो ठीक नहीं है, उचित नहीं। और भगवान ने इनकार कर दिया। अरे इनकार तो छोड़ो जी, धोखा दे दिया परम चेला को। ये धोखा नहीं है। जब अड़ गए तो भगवान बोले ठीक है तथास्तु। बोला आप, हमको आपसे कुछ नहीं चाहिए। अब पहले तो सोचे थे कि आप जाइएगा, बातचीत कीजिएगा उससे बाप की तरह और फिक्स करके करा दीजिएगा, लेकिन आपका लूर लक्षण ठीक नहीं दिखाई पड़ रहा है, जल गए, उससे भी जाके कर लीजिए आप ही। शांति नहीं मिला अभी 16,000 से। राम राम राम, बेटा जिसको पसंद कर रहा है उसको भी नहीं आने दे रहे हैं। क्या नहीं बोला नारद ने? अब भगवान कर भी लिए, पता है ना, उसी मोहिनी से खुद कर लिए, खुद ही थे। असोई नारद बोला कि ये देखो, दूसरे से होता तो समझते, राम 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 तू कैसा बाप है, हम पुत्र वधू बनाना चाहते थे तू बहू बना के ले आया। हम भी अगर तन मन प्राण से तोहरे सेवा कैले होइब ना, तो एक दिन मेहरारुए बदे रोइबा, पत्नी के लिए रोयोगे तुम घूम घूम के। हाँ, भगवान ने कहा रामा अवतार का स्क्रिप्ट लिख दिया नारद ने, जानकी के लिए रोना है मुझे। वाह वाह वाह, क्या बात है, सुंदर स्क्रिप्ट लिख दी तूने। जानकी हरण और मेरा रोना हो गया, मामला बन गया। जब साधारण तरीके से कथा सुनते हैं तो अपने आप को उससे जोड़ नहीं पाते। एक बार एक नारी को देखा, नारद जी का मन आ गया, भगवान से कहा, भगवान ने बंदर का मुंह दे दिया और उनका विवाह नहीं हुआ। ये साधारण कथा है। अब जरा नारद के जगह अपने आप को खड़ा करो और भगवान के जगह अपने गुरु को खड़ा करो और दैनिक क्रियाओं को देखो।
इमेजिन करो, भगवान मैं narad, इनका सेवा मैं कर रहा हूं, जो कहते वो करता हूं, इनकी इच्छा के अनुसार चलता हूं। एक चीज मैंने कहा और ये पीछे हट गए, और पीछे तो नहीं हट गए, धोखा दे दिए, कह दिए तथास्तु, ठीक है अपना चेहरा देता हूं, और लगा दिया बंदर का मुंह। शादी तो हुई तो हुई नहीं, वो भरी सभा में इतनी बेइज्जती हुई। ये जो नंदी भृंगी थे भगवान के, शंकर के पार्षद, ये दोनों घेर के narad जी को बैठे थे। और जब इनका चेहरा बंदर का हो गया तो दोनों कहे वाह वाह, आज हो ही नहीं सकता कि आपका बरमाला ना हो, मां कसम खाता हूं पहला बरमाला आप में डलेगा, कोई माई का लाल देखे तो। अब ये भी बोले हम भगवान का मुंह मिला तो ऐसा होगा ही। बोला नहीं नहीं ठीक है, होता है, वैसे ये ठीक लग रहा है कि नहीं? अरे गजब, मां कसम चेहरा है, ओहो, मैं तो कह रहा हूं आज भगवान भी पीछा हट गए। तो narad जी, भगवान भी आज आपसे थोड़ा दो इंच पीछे होंगे सुंदरता में। narad जी सोच रहे हैं बातें लोग ठीक ही कह रहे हैं, भगवान केवल भगवान है, मैं भक्त भी हूं, उनका भी मिल गया, हाँ तो उनसे जरूर हम आगे होंगे। मुंगेरी लाल लोग ऐसे ही सोचते रहते हैं, ये जितने मुंगेरी लाल लोग हैं उनको जो कह दे वही सोच लेते हैं। नहीं बात तो ठीक ही कह रहे हैं ये नंदी भृंगी कि एक तो ऑलरेडी मैं narad हूं, उतना सुंदरता तो है, ऊपर से प्लस हुआ कि नहीं जी भगवान जी कि जब बात करते हो। देखिए दस प्रतिशत यहां पर सब नौकरी पेशा लोग हैं, ये वोट अपना है कि नहीं? चुनाव में खड़े होने, होने वाले लोग, एक भी ऐसा आदमी होता है जो जीता हुआ नहीं होता है। ऐसा समीकरण बनाता है जाति, मजहब, नौकरी पेशा, एकदम। चलिए मैं मान लेता हूं, ऐसे तो हम पचास हजार से जीत रहे हैं, हम पच्चीस हजार दान किए, पच्चीस से तो जीत रहे हैं ना। जब काउंटिंग हुआ तो पच्चीस वोट आया, बोला टोटल कितना आया? बोला पच्चीस वोट। कैसे कैसे हुआ ये? बोला वो एक हल छाप था, एक गैता छाप था, तो हल छाप में ही लोग दे रहे थे, गड़बड़ी से पच्चीस वोट गैता में गिर गया आप में, वो भी नहीं था अपना पच्चीस। तो narad जी को लगा कि वास्तव में आज मेरी सुंदरता से तो पूरा विश्व चकरा रहा होगा। अब बैठे बार बार जब लक्ष्मी आवे तो ऐसे मुंह निकालें और लक्ष्मी जी देख कहें कि बंदरे हमरे स्वयंवर, डंडा होता तो दूसरा डंडा दे देती, मुंह बंदर जैसा लेके आ गए हैं विवाह करने के लिए। छछुंदर के सर पे चमेली का तेल, विवाह तो हुआ नहीं। नारद जी बोले हुआ कैसे? भगवान शंकर के गण तो ऐसे ही। बोले जाते जाते आईना दिखा जाऊं। सोई सोई धीरे से आईना चेहरा के सामने कर दिए, ये देखे तो आग बबूला। हैं, हैं, ये कौन है ये? बोला आप ही हैं। हाँ भाई, बंदर मुंह लाके भगवान को इतना श्राप, इतनी गाली। अब भगवान मुस्कुरा रहे हैं कि नारद बोल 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 बोल, अबे बन बन भटकेगा, दिल के अरमा आंसुओं में बह गए ना ते, इतनी गाली, इतनी गाली, इतना श्राप। और वही रामावतार में हे खग हे मृग और हे मधुकर श्रेणी, तुम देखी कह सीता मृग नयनी। अविरल अश्रुधार बहाते हुए भगवान, भगवान को आदमी भी नहीं मिल रहा है पूछने के लिए जंगल में। हे खग, चिड़िया से पूछ रहे हैं, एक कौआ सीता को देखे हो? और नारद पीछे पीछे, चल बेटा हमरे भी हवा ना होए देबा, बंदर के मुंह बनाईबा, पूछा अब बनरवे से पूछा। बंदर के पीछे पीछे कौआ कुत्ता सबसे भगवान पूछ रहे हैं। अब अंत में आके नारायण क्या खबर? कौन? वाह, इतना बेचैनी है कि पहचान, नारद। हाँ बेटा नारद, बोलो क्या खबर है? अपना खबर बताइए, अपन तो चकाचक हैं, बस उसी समय एक बार डिप्रेशन हुआ था, वो कट गया डिप्रेशन, अब नहीं है। अपना बताइए क्या खबर है जनाबे अली। अगर वो दिन बतिया मान ले ले होता तो ये रोवे की जरूरत पड़त। ये देखो इनको, ये भक्त लोग और शिष्य कैसे होते हैं। भगवान सामने पूछ रहा है, हमारी बतिया मान लिए होते तो ये दुर्गतिया होती अभी भी। तब भगवान ने देखा इधर उधर कोई नहीं देख रहा है, बढ़िया चोटी था नारद के, पकड़े इसे करके इधर आ, हाँ ये सब बेइज्जती मत करिए अब, चुप इधर सुन, मैं तो नाटक कर रहा हूं, रामावतार है, ये पांच मिनट का है, उसके बाद हनुमान मिलेगा, सब हो हवा जाएगा, मैं राज सिंहासन पर बैठूंगा। तेरा हो जाता ना तो जिंदगी भर नाक पकड़ के रोता रहता, नालायक कहीं का।
हाँ, फालतू बात बोलते हैं खाली, विवाह नहीं करा इसलिए बता रहे हैं फालतू, हम विश्वास नहीं करते, तब भी नहीं कर रहा है। नारद जी ने किया था, मैं तुम नारदों की बात कर रहा हूं। उन नारद जी ने कर लिया, प्रभु जो कह रहे हैं ठीक कह रहे हैं। बोला जिंदगी भर रोते रहता नालायक, जिस कर्म से मैंने तुझे रोक दिया। क्यों? भगवान सबके पति हैं, तू पत्नी बनाने के लिए जा रहा था उनको। भगवान पति हैं, स्वामी हैं, और पत्नी भारतीय संस्कृति में अपने प्राणनाथ की दासी भी मानी जाती है। अरे नालायक, तू स्वामी को दासी बनाने के चक्कर में था, तेरे लिए ये नहीं था, तेरे लिए जो उचित मार्ग था मैंने दिखाया। और इस दुनिया में प्रत्येक भक्त और शिष्य नारद है, पर वो नारद, वो नारद तो सीख गए, ये वो नारद है जो मरते मरते तक नहीं सीखता। अंतर इतना ही है, नारद सब हैं, पर वो नारद पांच मिनट में ही सीख जाते हैं, पर ये नारद मरते मरते तक एक जगह से शिफ्ट करेगा, दूसरी, दूसरी से तीसरी, तीसरी से चौथी, चौथी से पांचवी, तर्क पे तर्क, तर्क पे तर्क, तर्क पे तर्क, तर्क पे तर्क, नर्क पे नर्क। इस नारद का नर्क खत्म नहीं होता।